नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, कल आपका NDA examination है, that is tenth of April को। मेरे लिए और आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है कल की। आज ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा आपका, एक बहुत इंपॉर्टेंट विषय के ऊपर बात करना चाहता हूं कि कितने क्वेश्चंस आपको करेक्टली करने हैं in order to clear the written examination. जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, 25% जो है आपकी सेक्शनल कट ऑफ जाती है मैथमेटिक्स की, मैथ्स की, एंड 25% ही आपकी जो है सेक्शनल कट ऑफ जाती है आपकी जीएटी की, जनरल एबिलिटी टेस्ट की। ये मैं आपका जो है एवरेज ले रहा हूं क्योंकि मोस्टली 25% ही गई है, 2016 के अंदर 20% भी गई है, आप सब लोग जानते हैं जब कट ऑफ कम गई थी। वैसे जनरली 25-25% रहती है। तो 25% आपका 120 क्वेश्चन है, तो लगभग ये 30 क्वेश्चन हो गया आपका, 30 क्वेश्चन इधर हो गए। एंड 150 का 25% अगर बात करूं तो ये थर्टी, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, मतलब मोटा मोटा चकल 38 से 40 क्वेश्चन के करीब आप पकड़ के चल सकते हैं, ठीक है। 37.5 के करीब 25% बन जाएगा, ठीक है ना। तो इधर कहते हैं 30 क्वेश्चन 120 में से, और इधर है 38 से 40 क्वेश्चन 150 में से, तो which is very easy to score. But अगर आप इनका टोटल करके देखेंगे तो 2.5 मार्क का ये क्वेश्चन है और 4 नंबर का ये क्वेश्चन है, तो स्कोर जो एवरेज कट ऑफ रहती है अगर आप बात करें तो वो 350 से प्लस की रहती है, ठीक है ना। अब जो जा रही है रिसेंट एग्जामिनेशन की, तो 350 प्लस आपको स्कोर करना है। तो मेरा मानना यह है 30 क्वेश्चन से आपका कुछ नहीं होने वाला और ना ही 40 क्वेश्चन से आपका जीएटी में कुछ होने वाला है। मेरा ऐसा मानना है अगर मैथमेटिक्स के अंदर आप 65 टू 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं और उसमें से मैं मान के चलूं चुप 55 से 60 सही होते हैं, तब कुछ होगा, तब पेपर क्लियर होगा मैथमेटिक्स का। और जीएटी में अगर मैं बात करूं तो 80 टू 90 क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट करते हैं और उसमें से 70 से 75 क्वेश्चन आपके सही होते हैं, तब आपका कुछ भला होगा। तो बात करें अटेम्प्ट की तो 65 से 70 क्वेश्चन आपको मैथ्स के अंदर अटेम्प्ट करने हैं बच्चे, ठीक है जी। एंड जीएटी के अटेम्प्ट की बात करूं तो 80 से 90 आपको अटेम्प्ट करने हैं, जिसमें मेरा ऐसा मानना है एवरेज स्टूडेंट 70 से 75 ही सही कर पाता है, गलती के चांसेस जनरली रहते ही हैं, कोई भी आदमी गलती तो कर सकता है पेपर के अंदर, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हमेशा याद रखना बेटे, लास्ट में वीडियो के मैं आपको चीज बोल रहा हूं, वो है आपका दिमाग कल थकेगा। ऐसा नहीं है कि आपका दिमाग नहीं थकेगा, आपका दिमाग बिल्कुल थकेगा, बट आपने अपने दिमाग को ये बात समझानी है कि भैया कल जो है ना वो मेरे लिए फिनाले है, कल कोई ट्रायल ना है, ठीक है। 2.5 घंटे ही है आपके पास, या तो वो आपको कुछ बना देंगे या फिर वो आपको खत्म कर देंगे, क्योंकि बच्चों का मानना ऐसा है कि एनडीए हमारा सपना है, वो सपना आपका फिर चूर चूर हो सकता है। प्रेशर मत, मैं प्रेशर में नहीं दे रहा आपको बात ये, बट आपको बोल रहा हूं कि कल दिमाग बोलेगा आपको कि भाई बस 120 क्वेश्चन है या 150 क्वेश्चन है, जीएटी आते आते तो वैसे ही थक जाता है और मैथ के 120 क्वेश्चन पढ़ नहीं पाता, पर जो पढ़ गया उस समय क्वेश्चन वो 65-70 सवाल निकाल लेगा। और आपको मैं एक चीज और बता दूं, आपसे ज्यादा भरोसा जितना आपको खुद पे नहीं होगा, उतना उससे कहीं ज़्यादा भरोसा मुझे आपके ऊपर है, क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया, मैं जानता हूँ आपको बहुत सारी चीज़ें आती हैं और कल आप जो है एग्जामिनेशन को फोड़ने वाले हो। So all the very best to the aspirants who are going to give your NDA examination tomorrow. मिलते हैं आपसे डायरेक्टली Answer की में, जो पाँच बजे होने वाली है। जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया ना, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूँगा। अनअकैडमी का हमारा वॉरियर्स यूट्यूब चैनल पे by top educators Answer की का डिस्कशन है शाम पाँच बजे, तो इसको लाइक जरूर कर दो, रिमाइंडर ऑन कर देना। सबसे पहले और सबसे सटीक Answer की आपको अनअकैडमी टीम पे, अनअकैडमी वॉरियर्स यूट्यूब चैनल पे मिलने वाली है। मिलते हैं आपसे डायरेक्टली कल, तब तक के लिए जय हिंद।